नमस्कार दोस्तों, Dev ashu Rajpurohit चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम एक मंदिर में आए हैं जो पीपाड सिटी का बहुत ही चर्चित मंदिर है। और हनुमान जी के मंदिर तो आपको पता ही है कि बहुत ही चमत्कारी मंदिर होते हैं और ऐसा ही चमत्कार के बारे में सुना गया है इसी मंदिर में। और जब हम आए हैं और देखते हैं यहाँ मंदिर में बहुत सारी अच्छी अच्छी विशेषताएं हमारे को देखने को मिली, बहुत चमत्कार ये मंदिर है। और आइए ये देखिए आप श्री वीर खेजड़ा हनुमान मंदिर, जो कि कई दशकों से ये प्रसिद्ध मंदिर है। और इस मंदिर का हम इतिहास आज हम पुजारी जी से मालूम करेंगे कि तो दोस्तों जब हम मंदिर में यहाँ आए तो ये चमत्कारी मंदिर के बारे में हम कई लोगों के बारे में लोगों से ये सुना कि वाकई में इन लोगों को जहाँ जब यहाँ मंदिर में आते हैं तो लोगों की मन्नतें पूरी होती हैं और जो लोग सोचते हैं वो उनका काम पूर्ण हो जाता है, दुख दूर उनके दूर हो जाते हैं, दुविधाओं से उनको मुक्ति मिल जाती है। तो हमने सोचा कि आखिर इस मंदिर में ऐसी क्या विशेषता है, हम आइए हम उन पुजारी से मिलते हैं। पुजारी जी क्या कहते हैं? तो पुजारी जी आप तो पहले ये बताइए कि ये मंदिर कितना टाइम पुराना है और इस मंदिर का नाम जो खेजड़ा वीर हनुमान रखा गया है उसके पीछे इसका क्या कारण है, पहले आप तो इसका जवाब दीजिए।
ये मंदिर लगभग 300 साल पुराना है और हमारे पूर्वजों को राजा द्वारा भेंट दिया हुआ है। इधर बालाजी का चमत्कार था और हमारे पूर्वज पाली जिला से आए हुए हैं और इधर पीछे वो खेजड़ा जो 300 साल पुराना है उसके नीचे हमारे हमारे जो बडेरे हैं वो आराम कर रहे थे। उसी समय सपने में राजा को हनुमान जी आए और वही फिक्स टाइम समय में हमारे पूर्वजों को भी सपने में हनुमान जी आए और हनुमान जी ने कहा कि हे भगत, अब तुम्हें कहीं नहीं जाना है, इधर ही रहना है, सेवा करना है, पूजा करना और मेरे भक्ति भाव और भजन करना है। और उसी समय महा राजा हमारे पीपाड़ के हैं, उनको भी एक समय सपने में आए थे कि वो खेजड़े के नीचे जो महात्मा जी बैठे उनको मेरे नाम की आप ज़मीन भेंट दे दो। तो राजा जी आए और हमारे पूर्वज को जय सिया राम बोला और कहा बाप जी। तो हमारे पूर्वज ने कहा कि जो आपको हनुमान जी ने बोला है वो आप हमें ज़मीन दे दो। तो राजा ने 100 एकड़ में घोड़ा फेराया था और उस समय 100 बीघा ये ज़मीन आई है बालाजी के नाम की। उसकी हमारी 11वीं पीढ़ी है जो मैं सेवा पूजा करता हूँ।
अच्छा पुजारी जी, आप इस बात का जवाब दीजिए कि यहाँ मैंने काफ़ी लोगों से सुना है कि ये एक बहुत चमत्कारी मंदिर है और यहाँ एक चोर आया था जो ये देखो घंटी लगी हुई है, उसने चुराने का प्रयास किया था, लेकिन जब वो चुराने के बाद जब दौड़ रहा था तो एकदम नीचे गिर गया और उससे वापस उठा नहीं गया। तो क्या ये बात सही है? इसके बारे में एक बार बताइए हमारे दर्शकों को, क्योंकि ये सवाल काफ़ी लोगों के मन में है और आपको बताना चाहिए, बताइए।
बिल्कुल ये बात राइट है। और मैं इधर पीछे ही सो रहा था, विश्राम कर रहा था, दोपहर 1 बजे का टाइम था।
तब मेरी अचानक नींद आंखें खुली मेरी नींद में और मैंने देखा तो वो चोर के हाथ में घंटी थी और वो भाग रहा था इधर। तो भाग रहा था तो साक्षात बालाजी की कृपा थी तो मैंने उसे देखा और उसका पीछा भी किया, लेकिन वो थोड़े दूर जाके घिर गया था।
ठीक है। अच्छा, और आप इस मंदिर में आप काफ़ी समय से पूजा कर रहे हैं और लोगों का यह कहना है कि यहाँ वाकई में लोगों के दुख दूर होते हैं और जो यहाँ लोग मन्नत मानते हैं वो पूरी होती हैं, क्या ये सही है? और आपके श्रद्धालु क्या कहते हैं?
बिल्कुल ये बात सही है और मंगलवार शनिवार को भगत आते भी हैं और हर भगत के जो श्रद्धा भाव से आते हैं उनको फर्क भी पड़ता है उनका।
ठीक है। हाँ, आप यहीं हैं यहाँ पास कोई बात। तो दोस्तों, जब हाँ मंदिर में यहाँ आए तो ये चमत्कारी मंदिर के बारे में हम कई लोगों के बारे में लोगों से ये सुना कि वाकई में इन लोगों को जहाँ जब यहाँ मंदिर में आते हैं तो लोगों की मन्नतें पूरी होती हैं और जो लोग सोचते हैं वो उनका काम पूर्ण हो जाता है, दुख दूर उनके दूर हो जाते हैं, दुविधाओं से उनको मुक्ति मिल जाती है। तो हमने सोचा कि आखिर इस मंदिर में ऐसी क्या विशेषता है, हम आइए हम उन पुजारी से मिलते हैं। पुजारी जी क्या कहते हैं? तो पुजारी जी, आप तो पहले ये बताइए कि ये मंदिर कितना टाइम पुराना है और इस मंदिर का नाम जो खेजड़ा वीर हनुमान रखा गया है उसके पीछे इसका क्या कारण है, पहले आप तो इसका जवाब दीजिए।
ये मंदिर लगभग 300 साल पुराना है और हमारे पूर्वजों को राजा द्वारा भेंट दिया हुआ है। इधर बालाजी का चमत्कार था और हमारे पूर्वज पाली जिला से आए हुए हैं और इधर पीछे वो खेजड़ा जो 300 साल पुराना है उसके नीचे हमारे हमारे जो बडेरे हैं वो आराम कर रहे थे। उसी समय सपने में राजा को हनुमान जी आए और वही फिक्स टाइम समय में हमारे पूर्वजों को भी सपने में हनुमान जी आए और हनुमान जी ने कहा कि हे भगत, अब तुम्हें कहीं नहीं जाना है, इधर ही रहना है, सेवा करना है, पूजा करना और मेरे भक्ति भाव और भजन करना है। और उसी समय महा राजा हमारे पीपाड़ के हैं, उनको भी एक समय सपने में आए थे कि वो खेजड़े के नीचे जो महात्मा जी बैठे उनको मेरे नाम की आप ज़मीन भेंट दे दो। तो राजा जी आए और हमारे पूर्वज को जय सिया राम बोला और कहा बाप जी, तो हमारे पूर्वज ने कहा कि जो आपको हनुमान जी ने बोला है वो आप हमें ज़मीन दे दो। तो राजा ने सौ एकड़ में घोड़ा फिराया था और उस समय सौ बीघा ये ज़मीन आई है बालाजी के नाम की, उसकी हमारी ग्यारहवीं पीढ़ी है जो मैं सेवा पूजा करता हूँ।
अच्छा पुजारी जी, आप इस बात का जवाब दीजिए कि यहाँ मैंने काफ़ी लोगों से सुना है कि ये एक बहुत चमत्कारी मंदिर है और यहाँ एक चोर आया था जो ये देखो घंटी लगी हुई है, उसने चुराने का प्रयास किया था, लेकिन जब वो चुराने के बाद जब दौड़ रहा था तो एकदम नीचे गिर गया और उससे वापस उठा नहीं गया। तो क्या ये बात सही है? इसके बारे में एक बार बताइए हमारे दर्शकों को, क्योंकि ये सवाल काफ़ी लोगों के मन में है और आपको बताना चाहिए, बताइए।
बिल्कुल ये बात राइट है और मैं इधर पीछे ही सो रहा था, विश्राम कर रहा था, दोपहर एक बजे का टाइम था। तब मेरी अचानक नींद आँखें खुली मेरी नींद में और मैंने देखा तो वो चोर के हाथ में घंटी थी और वो भाग रहा था इधर। तो भाग रहा था तो साक्षात बालाजी की कृपा थी तो मैंने उसे देखा और उसका पीछा भी किया, लेकिन वो थोड़े दूर जाके घिर गया था।
ठीक है। अच्छा, और आप इस मंदिर में आप काफ़ी समय से पूजा कर रहे हैं और लोगों का यह कहना है कि यहाँ वाकई में लोगों के दुख दूर होते हैं और जो यहाँ लोग मन्नत मानते हैं वो पूरी होती हैं, क्या ये सही है? और आपके श्रद्धालु क्या कहते हैं?
बिल्कुल ये बात सही है और मंगलवार शनिवार को भगत आते भी हैं और हर भगत के जो श्रद्धा भाव से आते हैं उनको फर्क भी पड़ता है।
सर जी, ये बात तो हमने मानी कि ये काफ़ी लोगों से भी सुना कि ये बहुत ही चमत्कारी मंदिर है और ये पीपाड सिटी जो जोधपुर ज़िले के अंदर आता है और पीपाड सिटी वाकई में ही धर्म और कर्म की नगरी कही जाती है और यहाँ के लोग वाकई में कहना पड़ेगा कि बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति के लोग हैं। दान और धर्म और कर्म जब की बात आती है ये पीछे नहीं हटते हैं। तो ये बात तो एक बात सही है। और आप इस मंदिर के बारे में आप कई समय से मैं देख रहा हूँ कि पूजा करते हो, बहुत लगन से भक्ति भाव से करते हो, तो आपके मन में ये जब पूजा करते हो तो इस बालाजी का मंदिर के बारे में आप क्या कहना चाहोगे, कुछ कुछ बताइए आप।
जब से मैंने बालाजी की पूजा की है तब से भी इधर हमारा मन भी शांत रहता है और बिल्कुल साक्षात बालाजी की हमारे पर कृपा भी बनी है और जो भी मैं कोई भी अगर इधर भगत आता है, जो भी मुझे बोलता है तो मैं बालाजी को बोलता हूँ तो उनका भी फर्क पड़ता है, ये विशेषता है।
हम्म। अच्छा, हर मंगलवार के दिन का ये कह रहे हैं कि मंगलवार और शनिवार का दिन जो दिन होता है यहाँ विशेष रूप से वहाँ मेला भरता है, यहाँ बहुत भीड़ होती है। तो इसके बारे में आप बताइए कि यहाँ मंगलवार के दिन ज़्यादा संख्या में श्रद्धालु आते हैं या शनिवार के दिन, और मंगलवार के दिन लोगों को श्रद्धालु आने चाहिए या शनिवार का दिन आना चाहिए, इसके बारे में जो लोगों के मन में भ्रांति है उनके बारे में एक बार बताइए।
ऐसा है ज़्यादातर इधर मंगलवार को ज़्यादा मेला लगता है और शनिवार को इतना मेला नहीं लगता है, लेकिन हनुमान जी का मंगलवार है जो मेन दिन है और उस समय भगत अपने आस्था भाव से इधर आते हैं और जो भी बोलवा बोलते हैं उनका फर्क पड़ता है।
ठीक है, नमस्कार दोस्तों। और अब हम आपको भगवान हनुमान जी की जो विशेष जो चमत्कारी मूर्ति है उसके दर्शन कराने वाले हैं और आप आराम दिल थाम के बैठिएगा और गौर से देखिएगा कितनी सुंदर मूर्ति है। ये पुजारी जी के पिताजी ने बनाई है, तो आप उनके बारे में बताइए। सर, आपके पिताजी ने ये मूर्ति बनाई है, कितने संघर्षों का सामना करना पड़ा जब ये मूर्ति बनाने से, बनाते समय? काफ़ी मुझे लगता है, मुझे काफ़ी लोगों से सुना है कि ये मूर्ति कम से कम कितने, काफ़ी सालों तक ये लोग बनाते रहे और फिर जाके ये मूर्ति का काम पूर्ण हुआ। तो इसके बारे में आप बताइए कि ये मूर्ति किस विशेष है?
इस मूर्ति को लमसम बनाते समय तीन साल लग गए थे और ये मूर्ति पीपाड शहर सांपेश्वर तालाब के पास खाकी जी की बगीची है, वहाँ बगीचे में कल्प वृक्ष के नीचे ये मूर्ति हमारे पिताजी द्वारा ओमदास जी वैष्णव द्वारा हाथों से तैयार की गई है।
हम्म।
लेकिन इस मूर्ति में एक विशेषता थी, जब ये मूर्ति बनाई जा रही थी तब पत्थर से अपने आप साक्षात भगवान ने अपना रूप दर्शा दिया था। इधर से लाल मुख आया, सीना लाल आया।
ठीक है ना दोस्तों, ये आपने काफ़ी कुछ जान लिया होगा यहाँ वीर खेजड़ा हनुमान जी के मंदिर के बारे में। और अब हम आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे और भगवान की मूर्ति के दर्शन कराएंगे। ये चमत्कारी मूर्ति का दर्शन आप करके उसका फायदा उठाइए। आइए, भगवान हनुमान जी के जो लोग दर्शन करते हैं वह उनका बेड़ा पार होता है। और काफ़ी, और जो शनिवार के दिन जो भगवान हनुमान जी के यहाँ आते हैं दर्शन करने के लिए, उनके ऊपर भगवान शनि की कभी भी कोई दृष्टि नहीं पड़ती है, ऐसा कहा गया है हमारे धर्म ग्रंथों के अनुसार। और और हनुमान जी तो सब आपको पता ही है कि किसी से कम नहीं है। और हनुमान जी आपको विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करीबे को आतुर। हनुमान जी हर काम में आगे रहते हैं। वो अपने जब उनका कोई काम होता है तो वो सिर्फ उनके लक्ष्य के ऊपर ध्यान केंद्रित करते हैं। और हम लग हम लोगों को भी, आज की पीढ़ी को भी ये सीखना चाहिए कि हनुमान जी जिस प्रकार जिस अपने लक्ष्य के प्रति कितने वफादार है, जब उनका लक्ष्य उनके सामने पड़ा रहता है तो वो अपना टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। उसी प्रकार आज के युवा पीढ़ियों को जब पढ़ाई का और जो बिजनेस का जो भी उनके सामने लक्ष्य है तो वह लक्ष्य से भ्रमित ना हो, अपने लक्ष्य के प्रति सावचेत रहें। अब आप आपसे अलविदा चाहेंगे और इसी तरह और भी आपको पीपाड सिटी से संबंधित या जोधपुर से, राजस्थान से संबंधित ऐसी ऐसी नई नई जानकारी हम आपको देते रहेंगे। और हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारे द्वारा जो बनाया गया जो वीडियो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आता है तो दोस्तों एक बार लाइक और कमेंट कर दीजिए, और आपको और भी अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। इसमें कोई पैसा नहीं लगने वाला, ये निःशुल्क है और इससे आप हमारे आने वाले नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकते हैं और भी आने वाली जानकारियाँ आपको मिलती रहेगी। Thank you दोस्तों, धन्यवाद। त्वमेव बन्धु च सखा त्वमेव।
त्वमेव विद्या देवणं त्वमेव त्वमेव सर्वं मम देव देव। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री।